Sapinda Marriages के बारे में सुना है? रिसेंटली दिल्ली हाईकोर्ट के अंदर एक केस पहुंची, एक पिटीशन एक महिला ने लगाई। उन्होंने कहा कि आपके यहां ये जो हिंदू मैरिज एक्ट है 1955 का, उसका जो सेक्शन 5 है वो गलत है। और इसी को, इसी का डिसीजन देते हुए दिल्ली हाईकोर्ट ने कहा कि हम Sapinda Marriages अलाउ नहीं कर सकते। अब ये Sapinda Marriages का मतलब होता है कि हम अपने से बहुत ही जो क्लोज रिलेटिव्स हैं उनके साथ आप शादी नहीं कर सकते। अब क्लोज रिलेटिव्स में आप सोचोगे कि आप बहन भाई की बात कर रहे हो, सिर्फ यहां तक नहीं, हिंदू मैरिज एक्ट स्पेसिफिकली आपके अलग-अलग जनरेशंस के साथ चीजों को बताता है कि अगर आप मदर साइड से देखो तो आपके जो सिबलिंग्स है वो तो है ही, सेकेंड जनरेशन जो आपके पेरेंट्स हैं, आप पेरेंट्स से भी किसी के साथ शादी नहीं कर सकते, या फिर अगर आपके ग्रैंड पेरेंट्स हैं, किसी इंडिविजुअल के ग्रैंड पेरेंट्स और आपके ग्रैंड पेरेंट्स मैच कर रहे हैं, उस केस में आप उस पर्सन से शादी नहीं कर सकते। और वो ये तो मदर साइड से हो गया, फादर के साइड में तो और दो जनरेशन ऐड की गई है, great grandparents, great great grandparents. Sapinda Marriages कहे जाएंगे इन्हें अगर आप ऐसा कॉमन एंसेस्टर होते हुए भी शादी करते हो तो। और ये एक्ट क्लियरली ऐसे मैरिजेस को नल एंड वॉइड करार दे सकता है। लेकिन इस एक्ट के अंदर एक छोटा सा एक्सेप्शन है। ये एक्सेप्शन कहता है कि अगर किसी सोसाइटी में, किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी में हमारे यहां बहुत सालों से कोई कस्टम चलता आ रहा है, उस कस्टम में इस तरीके का मैरिज अगर अलाउड है, उस केस में हम इस एक्सेप्शन को एक्सेप्ट करेंगे। लेकिन देखो, अगर ऐसा कस्टम बहुत सालों से है तो आपके पास उसका कोई प्रूफ होना चाहिए दिखाने के लिए, कोर्ट आपसे ऐसा प्रूफ मांग सकता है। अब इस केस में जो मैं सपिंड इस शब्द का यूज कर रहा हूं, इसका मतलब समझो। ये शब्द आता है पिंड इस शब्द से। पिंड का मतलब होता है एक इंसान की अपनी बॉडी। अब ये जो Sapinda Marriages गलत है ऐसा कहा जा रहा है, इसका थियोरेटिकल बेसिस आता है हमारे बहुत सारे एंशिएंट टेक्स्ट से। एक पर्सन थे विजनेश्वरा, इन्होंने अपनी तरफ से एक थ्योरी रखी जिसमें इन्होंने कहा कि अगर आपके एंसेस्टर्स कॉमन है दो लोगों के बीच में, तो इसका मतलब आपके बॉडी के जो भी पार्टिकल्स है वो भी कॉमन ही है और ऐसे मैरिजेस सही नहीं होते। इनका कहना है कि ज्यादा से ज्यादा हो सके तो आपने अपनी फैमिली के बाहर किसी और पर्सन से शादी करनी चाहिए। अब ये इनकी थियोरी थी। दूसरी एक थियोरी आई थी जिमूतवाहना इन पर्सन से। अब इनकी थियोरी क्या कहती है? इनका कहना है कि सिर्फ आपका कॉमन एंसेस्टर की यहां तक बात नहीं है कि आपका ब्लड रिलेशन कॉमन है, आप जो रिचुअल्स करते हो, जो रिलीजियस रिचुअल्स आप करते हो, जैसे आपके यहां पिंडदान वगैरह होता है, तो आपने अगर सेम एंसेस्टर के लिए इस तरीके के रिलीजियस रिचुअल्स करे हैं तो उस केस में ये बहुत सही नहीं होता कि आप दोनों मैरिज करो।
अब ये तो थियोरेटिकल बेसिस बताया गया टेक्स्ट में, लेकिन जब हिंदू मैरिज एक्ट बन रहा था उन्होंने ये जो विघ्नेश्वरा की थ्योरी है, इसी थ्योरी को बेसिस बनाकर अपने एक्ट के अंदर ऐसा प्रोविजन रखा है, लेकिन थोड़ा सा मॉडिफिकेशन भी इन्होंने किया ताकि थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी बनी रहे। अभी जो रीसेंट केस पहुंची है दिल्ली हाईकोर्ट के अंदर वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। 2007 में क्या हुआ था, एक पर्सन उसे लेना था डाइवोर्स, लेकिन उसने डाइवोर्स लेने की जगह वो सीधा पहुंच गया कोर्ट। उसने वहां कह दिया कि हमारा जो मैरिज है वो Sapinda Marriages है, और क्योंकि उसने ये बात प्रूव भी कर दी तो कोर्ट ने कह दिया मैरिज गलत है, वॉइड है। अब इसके बाद वो विमेन जो थी वो पहुंची हाई कोर्ट, उन्होंने फिर से एक पिटीशन लगाई और उन्होंने कहा कि आप देखो ये जो सेक्शन 5 कह रहा है कि आप वॉइड कह रहे हो, इस सेक्शन 5 में कुछ खामियां हैं, ये मेरा आर्टिकल 14 वायलेट करता है। आर्टिकल 14 क्या कहता है? Equality before the law, equal protection of the law. इसका मतलब आप लोगों के बीच में किसी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते, सबके सामने सब चीजें सेम हैं। आपने क्या किया, आपने कहा कि अगर कोई कस्टम है तो आप अलाउ करते हो। अब उस औरत का कहना है कि मेरी जो भी शादी हुई उसमें मेरी फैमिली और उस पर्सन की फैमिली का कंसेंट था, तो आप इस कंसेंट को मानो कि ये मैरिज एक लेजिटिमेट मैरिज थी और इसको भी आप कस्टम कंसीडर करो। लेकिन कोर्ट ने कहा आपके पास कोई प्रूफ तो है नहीं कि बहुत टाइम से आपके यहां ऐसी कस्टम चलती है। कोर्ट ने सीधे तरीके से इस चीज को खारिज कर दिया। अब कोर्ट का आप रीजनेबल या फिर जो तर्क है उस चीज को समझो। कोर्ट चाहती है कि कहीं पर भी इंसेस्चुअस मैरिज नहीं होनी चाहिए, उसे रेगुलेट करना है। देखो इंसेस्चुअस मैरिज का मतलब होता है कि आप बहुत ही क्लोज रिलेटिव के साथ, जैसे आपके भाई बहन पेरेंट्स वगैरह है, उनके साथ शादी ना हो सके। और इसके पीछे रीजंस क्या बताए जाते हैं, एक चीज नोटिस करो, ये दुनिया में हर जगह है, ऐसा नहीं कि India में बात हो रही है, बहुत सारी सोसाइटीज में इस तरीके के मैरिजेस को टैबू माना जाता है। टैबू यानी बहुत ही डिसरिस्पेक्टफुल और घिनौनी हरकत है ये। अब ये नोटिस किया जाता है हर जगहों पर, इवन साइंस में भी ये चीजें बात करी जाती है कि आपका जेनेटिक रिस्क बनता है अगर आप सेम फैमिली में मैरिजेस करते हो, सेक्सुअल इंटरकोर्स में आते हो। इससे जो बच्चे पैदा होंगे उनके हेल्थ में कुछ ना कुछ डिफेक्ट्स पाए जा सकते हैं। दूसरी चीज कही जाती है कि कुछ सोशल नॉर्म्स भी तो होते हैं, सोसाइटी एग्जिस्ट कर रही है तो वो अपनी तरफ से कुछ रूल्स और रेगुलेशंस लेके आती है, तो उन रूल्स को फॉलो भी करना इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब देखो, अगर मैं एग्जाम्पल दूं अलग-अलग कंट्रीज का कि किस तरीके का सिनेरियो वहां पर बनता है ऐसी मैरिजेस को लेकर। यूएसए के अंदर जाओ आप, यूएसए ने ऑलमोस्ट सारी की सारी स्टेट्स में इस तरीके का मैरिज बैन करके रखा है। सिर्फ आपको दिखेगा जो New Jersey and Rhode Island है, यहां पर यह चीज बैन नहीं हुई है। दूसरा आप देखते हैं एग्जाम्पल एग्जैक्टली इसके कॉन्ट्रडिक्टरी, फ्रांस और पुर्तगाल अगर आप जाओ, इन्होंने अपने यहां कोई लॉ नहीं बनाया। मतलब इनका कहना है कि नहीं, ऐसा मैरिज किसी को करना है तो करने दो, आजादी है।
और इन दोनों से और तीसरा एग्जाम्पल जो कि और अलग है वो है इटली का। इटालियन लोग कहते हैं कि भाई ऐसे तो ये चीज गलत है, लेकिन जब तक ये पब्लिकली सामने नहीं आती तब तक हम कुछ नहीं बोलेंगे। अगर पब्लिकली सामने आ जाती है आपकी बात तो उस केस में हम इसे क्राइम कंसीडर करेंगे और आपको पनिशमेंट भी इसके लिए मिल सकती है। अब नोटिस करने वाली बात है, अगर आप India में इस केस को देखो तो साउथ India में कई बार हमने सुना है इस तरीके की मैरिजेस बहुत कॉमन है। साउथ India में कंसैंगिनियस मैरिज एक टर्म काफी फेमस है, यानी आप अपने कजिन्स के साथ शादी कर सकते हो, आप अपने मामा के साथ शादी कर सकते हो। और ये इतना कॉमन है कि ये डेटा हमने पढ़ा, नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 का डेटा, ये कहता है तमिलनाडु में 28%, कर्नाटका में 27% इस तरीके के मैरिजेस नोटिस किए गए हैं। और इतना ही नहीं, ये मैरिजेस कोई आज नहीं हो रहे हैं, पिछले 2000 सालों से जो द्रविडियन हिंदूज है उनमें ये वाला ट्रेडिशन, ये कस्टम बहुत कॉमन है। अब इनका ऐसा मैरिज करने के पीछे भी अलग-अलग रीजन है। जो अर्ली ईयर फेज था बहुत इनिशियली, उस टाइम पर माना जाता था कि एक रिवर हो, उस रिवर के इस साइड एक गांव है, उस साइड दूसरा गांव है। तो इस साइड के लोग सोचते थे कि जो भी शादियां हो वो रिवर के उस पार नहीं होनी चाहिए, उनके लिए वो अपनी रेपुटेशन का मामला बन जाता था। अब ये हो गया शुरुआती रीजन। दूसरा रीजन इसके पीछे हुआ करता था वेल्थ को लेकर। देखो, अगर आपके ही फैमिली में शादी होती है तो आपकी वेल्थ डिस्ट्रीब्यूट नहीं होती, वो वेल्थ जैसी की वैसी वहीं बनी रहेगी। तीसरा, जब भी शादी कराई जाती थी तो ये सोचा जाता था या फिर आज भी सोचा जाता है कि जो लड़की है वो कहीं सेफ हैंड्स में है या नहीं है। अब क्योंकि आपकी ही फैमिली में शादी कराओगे तो आपने उन लोगों को काफी टाइम से देखा हुआ है, एक ट्रस्ट बना हुआ है, इसलिए भी वहीं पर किया जाए शादी। और कई बार मामला आ जाता है डाउरी का, बहुत ज्यादा डाउरी दी जाती है हमारे यहाँ, तो अगर सेम फैमिली में शादी होगी तो कोई डाउरी का सीन होगा नहीं, या फिर बहुत ही कम डाउरी वहां पर देनी पड़ेगी। तो ये सारे रीजंस है जिस वजह से ये सपिंडा मैरिज बहुत ज्यादा कंट्रोवर्शियल आज तक भी रहा है, अभी भी बना है। Thank you so much for watching this video.